सिमडेगा जिले की सड़कों पर इन दिनों सरपट दौड़ता एक अलग तरह का वाहन लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। लोग इसे गौर से देख परख रहे हैं और इसकी फोटो भी खींच रहे हैं। बैटरी चालित यह वाहन सिमडेगा में ही बनाया गया है और पेट्रोल की ऊंची कीमत के दौर में इसे आवागमन का किफायती साधन माना जा रहा है। वहीं यह वाहन युवाओं को शिक्षा के प्रति भी जागरूक कर रहा है।
सिमडेगा में बैटरी चालित यह वाहन पूरे शहर वासियों के लिए आकर्षण का केंद्र है। वाहन का निर्माण PHYSICS के शिक्षक Raj Anand Sinha ने किया है और इसमें उनके तीन विद्यार्थियों का भी सक्रिय सहयोग रहा है। चार बैटरियों से चलने वाली इस कार में आठ लोग बैठ सकते हैं। बैटरियों को एक बार चार्ज करने के बाद 100 किलोमीटर से अधिक का सफर तय किया जा सकता है। इसे बनाने में लगभग पैंसठ हजार रुपए का खर्च आया है।
100 किलोमीटर से ज़्यादा का माइलेज दे रहा है एक चार्जिंग पे। मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट लगभग 65,000 का रहा है। ओवरऑल प्रॉफिटेबल रहा है और उम्मीद ये है कि जिस तरह से इलेक्ट्रिक साइकिल बनने के बाद लोग उसे यूज करने लगे और अपनी दिनचर्या में उसको ढालने की कोशिश करने लगे और आज सिमडेगा में इलेक्ट्रिक साइकिल लगभग भर गया।
इस इको फ्रेंडली वाहन की खासियत यह भी है कि इसमें चारों ओर PHYSICS के फार्मूले लिखे गए हैं और रेखा चित्र भी बनाए गए हैं। इससे युवाओं का ध्यान PHYSICS की ओर आकर्षित करने की भी एक कोशिश है। वाहन बनाने में सहयोग करने वाले छात्र सूरज और सुखदेव का भी कहना है कि कार बनाने में कई तरह की परेशानियां हुई है, लेकिन अंततः सफलता उन्हें मिली है।
इलेक्ट्रिक कार बनाया और काफ़ी अच्छा लग रहा है घूमने में भी, स्पीड भी ठीक ही है और मज़ा भी बहुत आ रहा है। सब दोस्त एक साथ घूमते, कहीं भी जाना होता है एक साथ हम लोग चल जाते।
रुकावट आया था, बाधा आया था, पर हम लोग उस बाधा से पार हुए और पीछे नहीं हटे, कोशिश जारी रहा और हम लोग एक कार खड़ा कर दिए हैं।
बैटरी चालित इस कार से आवागमन काफी सस्ता होगा और इससे प्रदूषण भी नहीं होगा। सिमडेगा से मनोज कुमार सिन्हा, मनु की रिपोर्ट।